जब अपने बच्चों को यह स्कूटर देंगे तो वह स्पीड कंट्रोल में चलेंगे देखते हैं कि इस चिप का क्या काम है आज तक हमने आपको दिखाएं है expensive electric scooter higher rate के higher level के आज है budget electric scooter की बारी और हमारे पास है यह तीन scooter जो की है TNR electric की तरफ से एक एक करके देखते हैं लो से लेके high तक कितने model है हमारे बास कड़े हैं तीन model जिस जो की है परला जैटर और इसके लगती है चिप कैसे लगती है क्या लगती है वो बताऊंगा मैं थोड़ी देर में पहले देख लेता है इसके इसको सामने से देखें तो थोड़ा सा क्रिस्प और जो इसके डिजाइन है वह थोड़ा डायनमिक टाइपस डिजाइन है एरो बने है पूरी बॉड़ी के अंदर यहां पर जो फेंडर है फ्रेंट फेंडर वो भी कपी छोटा सा है और इस वील के साथ में मैच हो रहा है य इतने कम बजट में भी वह बजट जब आप सुनेंगे तो सीरियसली शॉक हो जाएंगे यहां पर सबसे पहले देखते हैं कि जो लाइट है जो इसका डियारल कुछ इस टाइप से जलेगा और जो लाइट है LED है आगे की तर आपको मिल रहे है तो टर्न इंडिकेटर से यह इस टाइप का है जो बॉड़ी है वह तो फाइबर की है यहां पर इंस्ट्रुमेंट क्लस्टर इसको करते हैं और यह है इसका इंडिकेटर्स के यह आपको लाइट जिख रहे हैं यहां पर यह ओडो है तीन इसके अंदर मोड है 123 जो लाइट हैं यहां पर स्विच हो जाए है और इस तरफ जो है यह आपकी लाइट का स्विच मिल रहे हैं जो कि बीस फॉर के नदर चले गए ते यहां पर भी हॉन का ही स्विच तो दोनों तरफ इस ले देते हैं कि जिसको जैसी प्रैक्टिस हो ऐसा कर ले यहां पर किल स्विच है ऑफ एंड और यहां पर तीन यहां पर चार्जिंग सॉकेट भी आपको मिल रहा है चार्जिंग पोर्ट यहां पर अपनी डेटागेवर लगाई है और इसकी कीस के साथ आता है यह वाला जिमोट जो कि दो आपको मिलते हैं इसके नदर जो ऑप्शन है वो भी काफे इंटस्टिंग है यह वाला इस बटन को मैं अगर दो बड़ी प्रेस करूंगा तो स्कूटर अन हो जाएगा विदाउट कीस तो कोई भी हो फिसको चला सकता है इसली आप दे सकते हैं किसी को विदाउट कीस की कीस नहीं देंगी इसको बंद करने के लिए इसको बड़ी बटन बड़ी दबाया और यह बॉडी डिजाइन की बात करें तो यह जो है यहां से भी फ्लो में जा रहा है पीछे की तरफ और जो रेर फूट पैक्स है वो यहां पे है जो सीट है वो सॉफ्ट है काफी कमफर्टेबल सीट है दो बंदों के लिए प्रॉपर सीट है खुब सूरती से डिजाइन हुई व आपको खुछ चलाना है तो यह 50 km per hour की स्पीड से चल सकता है लेकिन अगर आपके बच्चों ने आपसे लिया तो आप यह चिप छुपके से लगा सकते हैं यहां पर जैसे यह चिप लगा देंगे ना ऐसे करके बस फिक्स कर दीजे बच्चों को पता भी नहीं चलेगा और यह सिर्फ 25 km per hour की स्पीड से जाएगा उस उपन नहीं बढ़ेगा तो मतलब इसमें जो है चाइल सेफटी और अगर बच्चा सीखना चाहरा है 25 km की स्पीड उसके लिए बहुत है यह जो लो बजट और जो बजट में आने वाले स्कूटर होते ना इनकी बैटरी होती है वह इसके रिलाइबिल्टी वह बढ़ जाती है यह मेंटिनेंस फ्री बैटरी होती है यह लेकिन फिर भी जो कंपनी एंगी तीन सर्विस तक देती आपको फ्री अब यह स्कूटर है जिसके बारे बहुत कर रहें इसका नाम है जैटर अब इसी का यह क्लासिक वेरेंट है वह य जो इसी स्कूटर की परस्टनालिटी है वह दिखाई भी है यह अब जैसे की इसके इस्क हमें अब यह फ्रक आजाता है जैसे कि बूटा अगर भी खोलना चाहूं यहां से मतलब डिगि अगर खोलना चाहूं तो यह ऐसे कर के कुछ खूल सकती है आप अपना थोटे मार्व समानिया पर रख सकते हैं और यह जो फ्लोर है यह फ्लोर अपको क्लासिक स्कूटर्स की याद दिलाएगा जब एक पैरी दर रखा जाता था एक पैरी दर और बीच के अंदर यह वला पोर्शन होता था तो यह वह क्लासिक फील को कैरी फॉरवर्ड कर रहा है एलेक्टर फिर स्कूटर के अंदर भी आज़ा तो क्या यह बात है यह जो कुछ सीट के डिजाइन है यह स्प्लिट होता हुआ यहां से बैक में जा रहा है और पीछे आपको यह कैरियर सबगारा देखने को मिल रहे हैं तो सीट खोल के देखते हैं इसकी क्या है इसके नीचे तो नीचे द जाटर में सेम ही होता है तो इसकी तेल है कुछ इस टाइप की है फ्रीम्यम लुक तो है यहां पर अगर जाइट खोल दें तो कुछ इस टाइप कि लाइट है यहां पर थोड़ा सा नंबर प्रेल लगागा जगा और सेम टेचनोलोजी की मोर्ट सिफ बैटरी का फरक है यह फाइफ बैटरी से लाइस है जो जैटर्स का जो नॉन्मल बेरेंड वो इस इन दोनों के बाद एक और मॉडल है जिसको कहते हैं नाम तो बाद कुछ बदाइब दो इसका जो इसका जो डिजाइन है वह भी कुछ किसी टाइप से रखखा गया तेकिए जो जो ग्लासिक टच है वह इस तैप सिप इस च्रॉम की फिनिशिंग के साथ में वैसा डिजाइन स्लिम सा है और इसको अगर अगर तो एलेडी है इसमे ब्रेक दबागे यह चलने लायक हो जाएगा तो अब यह ड्राइब मोड पर जैसे में ब्रेक दबागे इसका पार्किंग मोड पर आजाएगा अपने खुद बेखुदी तो छोटे मोटे स्टोर इच आपको यहां पर देखना को मिलेगी यह दो बॉक्से बना रखें इसक स्टोरेज मिलता है जिसके अपना चार्जर और चोटी मोटे आइटम रख सकते हैं और पीछे कज उसका शेप है यह थोड़ा क्लासिक याद दिलारा मुझे जो बाइक स्वा करती थी उसमें कुछ इस तैप की लाइट हुआ करती ती यह जो लाइट है यह है यह है और इसक अब सुलेते हैं इन तीनों स्कूटर आगा एक करके साउंड इलेक्ट्रिक स्कूटर साउंड कैसा करता है जो जिस में खड़े हैं यह बहुत शान्त है तो इसको एसी स्टार्ट करके दिखते हैं जो वील है इसका वो स्पिन हो रहा है बट जो साउंड हमारे तक कोई भी सा है इसमें भी नो साउंड है अब अब तो फिसका साउंड है उसका जो साउंड है तंड पर में लगा हूं इसको तो यह मैं इसको वन कियो और सो यह है इसका electric scooter sound जो कि sound ही नहीं actually दुस्तों यह थे budget scooter में तीन scooter और भी scooter है जो की है TNR electric के यह आपको मिलते हैं FG electric के अंदर और यह इनका contract नमबर रहा इन scooter को जो इनकी warranty होती है वो motor, battery और एक साल की control और एक साल की warranty company देती है जो इन तीन scooter की top speed है वो 50 km पर आर की है is की जो range है 75 to 80 और यह जो चलते हैं, यह 65270 चल जाते हैं, तो दोनों के अंदर इतना फर्क है, क्योंकि इसमें लगी है छे बैटरी और इसमें लगी है इन दोनों में लगी है पांच-पांच बैटरी अम फिर से आएंगे कुछ बजट की चीजे लेके आप लोग के लिए तब तक आप झाल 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 झाल